हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सर्दियों में rukhi twacha की नमी को बरकरार रखना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। यही वजह है कि इस मौसम में त्वचा में रूखापन, रैशेस और पिंपल जैसी समस्याएं अधिक परेशान करती हैं। कई बार त्वचा की ड्राइनेस को दूर भगाने के लिए हम कोल्ड क्रीम का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, पर इससे हमें पिंपल्स या फिर टैनिंग की समस्या हो जाती है। ऐसे में सर्दियों में त्वचा की देखभाल करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। ऐसे में एलोवेरा बेहतरीन विकल्प है, जो आपकी त्वचा को ज़रूरी मॉइस्चराइज तो देगा ही, साथ ही इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए जानते हैं सर्दियों में कैसे रखें अपनी स्किन को मॉइस्चराइज। नंबर एक, ड्राई स्किन से छुटकारा। सर्दियों में एलोवेरा जेल की नियमित मसाज त्वचा को नमी देती है, जिससे त्वचा रूखी नहीं होती। रोज सोने से पहले एड़ियों पर एलोवेरा जेल की मालिश करने से एड़ियां बिल्कुल नहीं फटेंगी। नंबर दो, जलन में राहत। त्वचा पर किसी प्रकार की भी जलन हो या फिर किसी कीड़े ने काट लिया हो, एलोवेरा जेल लगाने से जलन तुरंत ही शांत हो जाती है। खास तौर पर किसी एलर्जी या फिर इन्फेक्शन से तुरंत राहत पाने के लिए एलोवेरा जेल आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। नंबर तीन, टैनिंग से राहत। सर्दियों में अक्सर हम सनस्क्रीन नहीं लगाते, ऐसे में हमें खुद भी पता नहीं चलता कि कब हमारी स्किन टैन हो जाती है। टैन स्किन से राहत पाने के लिए एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करें, ये आपके लिए बेहद ही फायदेमंद है। नंबर चार, प्राकृतिक ग्लो रहे बरकरार। एलोवेरा एक बेहतरीन टोनर का काम करता है जो चेहरे को बिल्कुल साफ करता है, अतिरिक्त तेल हटाता है, साथ ही रंगत का ग्लो बढ़ाता है। रोज मेकअप हटाने के लिए एलोवेरा जेल से चेहरे की टोनिंग त्वचा के ग्लो को खत्म नहीं होने देता। नंबर पाँच, प्राकृतिक स्क्रब। स्किन ऑयली हो या फिर ड्राई हो, एलोवेरा हर तरह की त्वचा के लिए बेहतरीन स्क्रब है। इसकी मसाज से त्वचा की मृत कोशिका हट जाती है, जिससे त्वचा बिल्कुल साफ रहती है। साथ ही बाजार में मिलने वाले स्क्रब से त्वचा की नमी खोने का डर भी नहीं रहता। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलूंगी एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।